विधानसभा चुनाव, जिसमें हम चुनाव आयुक्त के बारे में बात करेंगे कि कितने अच्छे ढंग से काम करता है। जैसे कि 8 जनवरी 2022 को निर्वाचन आयोग ने पाँच राज्यों में चुनाव कराया। क्या किया? पाँच राज्यों में चुनाव किया। पंजाब, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर। यूपी में सात सीटों पर चुनाव हुआ। इससे कोई मतलब नहीं है हम लोग को। हम लोग को मेन पॉइंट क्या है? मेन पॉइंट यहाँ से है। दस फरवरी को मतदान शुरू हुआ। दस फरवरी को मतदान शुरू हुआ और दस मार्च को नतीजा घोषित हुआ, यानी रिजल्ट आ गया। तो कहने का मतलब ये है, निर्वाचन आयोग समय सीमा तय कर देती है कि कब क्या करना है, ठीक है। उसी तरह जितने भी स्टेट की सरकारें हैं, राज्य हैं, जितने भी राज्य हैं, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम को एक फिक्स डेट क्यों नहीं तय करती है? किसी भी बहाली को पंचवर्षीय योजना में परिवर्तन कर देती है, यानी बहाली निकालती है दो हज़ार बीस में तो उसे पूरा करेगी पच्चीस में। तो उन स्टेट सरकारों से हम कह देना चाहते हैं, इतना मूर्ख मत बनाओ जनता को, और नहीं तो ये निर्वाचन आयोग जो है उनसे ट्यूशन लो जाकर कि देखिए पूरे देश के चुनाव कराते हैं फिर भी समय पर पूरा कर लेते हैं। एगो तुम लोग स्टेट सरकार हो कि किसी भी बहाली को पाँच वर्ष में पूरा करते हो, क्यों? क्या समझ रखे हो अपने आप को? निर्वाचन आयोग से ट्यूशन लो, किसी भी, किसी का भी सरकार क्यों न हो, एक समय सीमा तय की जाए किसी भी वैकेंसी में। जैसे मैं बिहार में समझ लीजिए, चाहे यूपी में बहाली हो रहा है शिक्षक का, हम शिक्षक एजुकेशन विभाग से कहते हैं, शिक्षा विभाग से कहते हैं कि आप छठा चरण को क्या समझ रखे हैं, उसमें अमृत का फूल डाल दिए हैं का कि वो बढ़ता ही चला जा रहा है। एगो यूपी के बहाली है उनहत्तर हजार वाली शिक्षक की, वो भी अभी आज तक फाइनल नहीं हुआ। तो किसी भी स्टेट के शिक्षा विभाग से हम कह देना चाहते हैं, या सुन रहे हैं तो समझ ले, ये निर्वाचन आयोग से जाकर ट्यूशन ले ले कि किस तरह प्रक्रिया को पूरा किया जाता है।
वहाँ जाने से निर्वाचन आयोग के पास अपने अपने जाकर ट्यूशन लो, तब प्रक्रिया जो है निश्चित समय सीमा पर पूरी होगी। एक बहाली को तुम पाँच वर्षीय योजना लगाते हो, हम्म, और जब चुनाव का नतीजा है तो दस दिन में रिजल्ट आ जाता है, एक महीने में रिजल्ट, सब कुछ मंत्री वंत्री सब बन जाता है। यही नोटिफिकेशन, किसी भी बहाली का नोटिफिकेशन निकाल दिया 2020 में ना, तो वो 2025 में भी पूरा नहीं होगा, ये गारंटी देते हैं हम। आयोग ने अपना यहाँ पर खाका तैयार किया है, उसी तरह समझा देगी सभी state सरकारों को कि किस तरह बहाली निकालना है और किस तरह पूरा करना है। निर्वाचन कैसे समय पर पूरा हो जाता है, चुनाव परिणाम भी आ जाता है, मंत्री भी बन जाते हैं, लेकिन नोटिफिकेशन आता है इस साल, बहाली वो करते करते फिर अगला चुनाव आ जाएगा। वाह रे वाह रे सरकार वाह, गर्दा कबार दिया। अगर ये बात जिनको पसंद आई है वीडियो को शेयर करना, जिनको नहीं पसंद आई है तभी शेयर करना।
ग्रुप डी का एग्जाम 2019 में आया था और 2022 में अभी परीक्षा हो रहा है, तो ज्वाइनिंग और फिजिकल कब होगा? वाह सरकार वाह, एजुकेशन।